Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Poonam's Mantra. So friends, evening time में था टीजीटी मेडिकल टेट का एग्ज़ाम। सो उसके आंसर की मैं लेके आई हूँ child psychology and development pedagogy teaching learning process. Okay, psychology के क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे इस वीडियो में। So let's start. Question number two से स्टार्ट करते हैं। बच्चों में झूठ बोलने की आदत अक्सर विकसित हो सकती है यदि अनुशासन डैश हो। सो सेकंड का जो आंसर है वो आएगा ऑप्शन ए, अधिकारवादी। थर्ड क्वेश्चन है, डैश किसी परीक्षण की वह सीमा है जिस सीमा तक वह किसी परीक्षण में वही मापता है जिसके लिए वह निर्माण किया गया है। सो थर्ड का आंसर आएगा ऑप्शन ए, वैधता। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ क्वेश्चन, डैश के अर्थ किसी व्यक्ति का अपनी संपूर्ण निहित क्षमता के अनुरूप विकास के लिए विकास से लिया जाता है। सो फोर्थ का आंसर रहेगा option A, A is the correct answer. Next question है फिफ्थ, डैश को किसी क्रिया को करने में दूसरी क्रिया की अपेक्षा चयन करने अथवा किसी क्रिया या वस्तु को खोजने की प्रवृत्ति के रूप में परिभाषित किया जाता है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी, अभिवृत्ति। Option C is the correct answer, अभिवृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स्थ, स्टीफन केसी के सुझाव ने सुझाव दिया कि बुद्धि में निहित है डैश जो कि डैश आधारित और संदर्भ से संबंधित होते हैं। सो इसका आंसर आएगा फ्रेंड्स, इसका आंसर अगर आपको पता है तो आप कृपया कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, व्यक्तिगत शारीरिक गति संवेदी संगीतात्मक बुद्धि संबंधित है। सो सेवन्थ का आंसर आएगा option B, Gardner. Next question, Sternberg के बुद्धि के तीन तत्वों के सिद्धांतों में सादृश्य वस्तु का समाधान सम्मिलित करता है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी, अनुभव और अमूर्त तर्कणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेंथ, शोध प्रदर्शित करते हैं कि निम्नलिखित अध्यापक की प्रभाविकता में योगदान नहीं करते। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी, आईसीटी का प्रयोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवेंथ, परिपक्वता को परिभाषित करने के लिए श्रेष्ठ कथन है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी, यह शारीरिक का स्वतः जैविक विकास है जो समय के साथ प्राकृतिक रूप से प्रकट होता है। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन चॉम्स्की के सिद्धांत की एक विशेषता है। सो इसका आंसर है ऑप्शन डी, बच्चों में जन्मजात मासिक मानसिक व्याकरण होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सुसंगत पहचान विकसित करने के लिए करने की असफलता का परिणाम होता है। सो थर्टींथ का आंसर आएगा ऑप्शन बी, भूमिका भ्रम की स्थिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छलावरण के होते हुए भी गतिशीलता को खोज लेना उस उन व्यक्तियों के लिए आसान है जो कि डैश होते हैं। सो फोर्टीन का आंसर आएगा ऑप्शन ए, क्षेत्र आश्रित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः रूप से मानसिक मंदन वाले व्यक्तियों में बुद्धि लब्धि का विस्तार होता है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी, थर्टी फाइव से फोर्टी नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, प्रसिद्ध मनोभाषी भाषा विज्ञानी कौन है? सो सिक्सटीन का आंसर आएगा option D, Noam Chomsky. Next है, जेबी वॉटसन के अनुसार मनोविज्ञान डैश का विज्ञान है। सो सेवनटीन का आंसर आएगा ऑप्शन सी, व्यवहार। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन्थ, मनोविज्ञान को जीव के पर्यावरण के साथ क्रियाओं के वैज्ञानिक अध्ययन के रूप में किसने परिभाषित किया? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी, विलियम जेम्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, मनोविज्ञान को तात्कालिक अनुभव जिसमें चेतना को मुख्य विषय वस्तु माना गया किसके द्वारा परिभाषित किया गया है? सो इसका आंसर आएगा option D, Wilhelm Wundt. Next question है, प्रथम बुद्धि परीक्षण किस मनोवैज्ञानिक द्वारा निर्मित किया गया था? इसका आंसर है option D, Alfred Binet. Next question है ट्वेंटी वन, एविंगहॉस ने अपने सर्वप्रथम प्रयोग डैश पर किया। सो इसका आंसर है ऑप्शन सी, स्मृति पर। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू क्वेश्चन, व्यक्तिक मनोविज्ञान का संस्थापक कौन है? सो इसका आंसर आएगा option D, Alfred Adler. Next question है, प्रभाव का नियम किसके द्वारा दिया गया? सो इसका आंसर है option D, Thorndike. Next question है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, आद्य प्रारूप शब्दावली डैश से संबंधित है। सो इसका आंसर आएगा option A, Jung. Next question है ट्वेंटी फिफ्थ, अंतर्दृष्टि अधिगम में मूल्यवान योगदान किसका रहा है? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी, कोहलर कोहलर का। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स, अंतर्निरीक्षण और चेतन अनुभव के संप्रत्यय संबंधित है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, मनोविज्ञान शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था? सो इसका आंसर आएगा option A, Rudolf Gockel. Next question है, चिंतन प्रक्रिया डैश परिप्रेक्ष्य का मुख्य तत्व है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन डी, संज्ञानात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नाइन्थ, आधुनिक मनोभाषी भाषा विज्ञान सिद्धांत डैश द्वारा विकसित किया गया है। सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन ए, चॉम्स्की द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टीएथ, आत्मानुभूति किसके द्वारा प्रस्तावित की गई? सो इसका आंसर आएगा ऑप्शन बी। सो फ्रेंड्स, ये था साइकोलॉजी सेक्शन। अभी जल्दी ही मैं जीके सेक्शन लाने वाली हूँ। अगर आपने मेरी वीडियो को सब लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.